हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। मैं Maths की रिवीजन की क्लास लेकर आई हूँ DElEd 1st semester की, जिसमें आपका आज का टॉपिक है दशमलव संख्याएँ। आपका रिवीजन में मैंने चैप्टर जो फर्स्ट है संख्या वो करवा दिया है, साथ साथ रोमन संख्याएँ भी बता, बता दी हैं आपको। उसके बाद आपका जो सेकेंड चैप्टर है वो है भिन्न, भिन्न, भिन्न के प्रकार, जोड़ घटाना, गुणा भाग, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। ये दोनों चैप्टर आपके मैंने कंप्लीट करा दिए। आपका थर्ड चैप्टर चल रहा है दशमलव संख्याओं का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर नए जुड़े हैं और आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Maths का जो फ़र्स्ट सेमेस्टर का है आपका पूरा मैं, अ, रिवीजन करा रही हूँ, ठीक है। पहले की क्लासेस पड़ी हुई हैं, बच्चों ने देख ली हैं, बहुत अच्छी बात है। नई क्लासेस जो आ रही हैं इनसे आपका रिवीजन होता हुआ चलेगा। मैराथन क्लास की रही बात, तो मैराथन क्लास आपकी एग्जाम से पहले होती है, अभी उनके लिए परेशान नहीं होना है आपको। अभी क्या है कि जो हम एक बार पढ़ चुके हैं उसका एक बार सारा का सारा रिवीजन हो जाना चाहिए, इसीलिए मैं आपके लिए Maths की क्लास लेकर आ रही हूँ। और Maths में काफ़ी बच्चों की बैक लगती है, इसलिए आपको जो भी जिन बच्चों को डर लगता है खासकर उनके लिए कि आपको इतनी तैयारी करनी है Maths में कि आराम से आप 12 मार्क्स लेकर आ सकें, ठीक है। वरना बैक लग जाएगी तो फिर आपको बैक के लिए पेपर देना होगा Maths का, और तो कुछ नहीं होगा। लेकिन हमें ऐसी कोशिश करनी है कि मेरे Maths में बैक लगे ही ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, जो आपका था टॉपिक दशमलव संख्या है, तो दशमलव संख्याओं में आपका जो पहले दिन मैंने कराया था वो था आपका क्लास में कि जोड़ घटाना, गुणा भाग, साथ साथ दशमलव संख्याओं का स्थानीय मान निकालना भी सिखाया था, ठीक है। तो थोड़ी वीडियो लंबी हो रही थी, इसलिए मैंने उस टॉपिक को ख़त्म करने के बाद आपको बोला था कि मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कराऊंगी दशमलव संख्याओं को भिन्न में बदलना और भिन्न को दशमलव संख्याओं में बदलना, ठीक है। दो दिन से आपकी क्लास नहीं हो पा रही है, उसके लिए रियली वेरी सॉरी, क्योंकि थोड़ी तबीयत भी ठीक नहीं थी और भी कुछ काम थे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास पहला है आपका निम्नलिखित संख्याओं को भिन्न में बदलो। तो भिन्न में बदलने के लिए क्या करना है उसको देखते हैं। फर्स्ट है आपका 0.35, इसको कैसे चेंज करेंगे, तो हमने यहाँ पर लिख लिया 0.35, ठीक है। दशमलव जब हटाते हैं तो दशमलव हटाने के लिए यहाँ पर देखिए नीचे, जैसे मैंने आपको दिया है 2.16, ठीक है। दो अंक पीछे से काउंट किए, कितने अंक है, दो अंक बाद दशमलव है पीछे से, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, जैसे ही दशमलव हटाएंगे दो अंक बाद है तो नीचे कितने जीरो लगा देने, एक के बाद दो, ठीक है। यहीं पर अगर तीन अंक होते तो जैसे तीन क्या चार, जैसे 1 2 3, थ्री डिजिट है तो नीचे कितने जीरो आ जाएंगे, 3। अब 4 डिजिट है तो कितने आ जाएंगे, 4। इस तरीके से इसको करते हैं, ठीक है। जब भी आपको, अ, दशमलव हटाना हो और नीचे ज़ीरो बढ़ा रहे हो, इससे क्या है कैलकुलेशन आसा-, आसान हो जाती है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं 0.35। जैसे ही हमने दशमलव हटाया हमारा क्या बन गया, पैंतीस बटे सौ। दो अंक बाद दशमलव था ना तो नीचे दो ज़ीरो बढ़ गई। अब क्या है कि ये दोनों संख्याएँ किसी न किसी संख्या से विभाजित हो रही हैं। ठीक है, यानी कि इनमें एक कॉमन आपको नंबर मिल रहा होगा। तो हम क्या करते हैं, जब हमें ऐसे कुछ भिन्न लिखी हुई मिलती है तो हमें इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में करना होता है, यानी कि तब तक विभाजित करते रहना है जब तक दोनों ऐसे नंबर नहीं आ जाते जो अभाज्य संख्याएँ हैं। कहने का मतलब ये कि जैसे पैंतीस और सौ में जो कॉमन फैक्टर आपको मिल रहा है उससे इनको डिवाइड कर दीजिए, यानी कि क्या मिल रहा है यहाँ पर, या तो ये पाँच से होंगी या दो से होंगी। तो इसके लिए विभाज्यता का नियम आपको बता ही दिया है, दो, दो से विभाजित होने का नियम क्या है कि इकाई का अंक zero two four six eight ये सब होना चाहिए। और पाँच से विभाजित होने का नियम क्या है कि इकाई का अंक ज़ीरो और पाँच होना चाहिए। तो पैंतीस तो दो से विभाजित नहीं होने वाली क्योंकि इकाई का अंक क्या है पाँच, तो ये किससे विभाजित होंगी दोनों संख्याएँ, पाँच से, इकाई के अंक पे पाँच मिला और ज़ीरो मिला। ठीक है, ये मैं इसलिए डिटेल में बता रही हूँ कि हो सकता है आपने क्लास नहीं देखी है, लेकिन अब जो आगे मैं पढ़ाऊँगी विभाज्यता के नियम इतने डिटेल में नहीं बताऊँगी क्योंकि मैं क्लास ऑलरेडी आपको दे चुकी हूँ, आप वहाँ से उसको पूरा क्लियर कर लीजिएगा अपना। पाँच से डिवाइड करिए तो पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दूनी दस और जीरो कितना हो गया सात बटे बीस। अब आप देख सकते हैं कि सात बटे बीस में सात और बीस दो ऐसी संख्याएँ जो अविभाज्य मतलब विभाजित नहीं होंगी, कोई भी इनमें कॉमन फैक्टर आपको नहीं मिलने वाला, तो यही आपकी क्या हो जाएगी, भिन्न हो जाएगी, यानी कि ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव का भिन्न क्या होगा, सात बटे बीस। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, तीन दशमलव जीरो जीरो फाइव, ठीक है, तीन दशमलव जीरो जीरो फाइव, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तीन दशमलव जीरो जीरो पाँच हमने यहाँ पर लिख लिया और बटे लगाएँगे। अब जैसे ही हम पॉइंट हटाएँगे नीचे कितने जीरो बढ़ेंगे, एक दो तीन, तीन जीरो हमने बढ़ा दिए। ठीक है, अब किससे डिवाइड करें, पाँच से ही डिवाइड हो सकता है, पाँच से कर लीजिए, पाँच का तीस, जीरो, पाँच कम पाँच और नीचे क्या आ जाएगा, पाँच दूनी दस, जीरो जीरो, यानी कि क्या बनने वाला है आपका छः सौ एक बटे दो सौ। अब आप देख पा रहे हैं ये कैसी फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होती है, जिसका अंश हर से बड़ा होता है। अंश यहाँ पर 601 है और हर आपका है 200, तो हम इसको क्या करें, मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर ले। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी आप कर सकते हैं करना चाहें तो, और नहीं करना चाहें तो इतना भी छोड़ सकते हैं। 200 से डिवाइड देंगे तो तीन बार जाएगा, दो सौ तीन छः सौ तीन बार चला जाएगा आपका, फिर बाकी का क्या बचेगा एक, तो तीन सही एक बटे दो सौ। आ गया समझ में किस तरीके से करना है, चलिए मैं बता देती हूँ एक बार आपको कैसे करते हैं। क्या आपका निकल के आया था छः सौ एक बटे दो सौ, तो इसको हम क्या करें, मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं। यहाँ पर हमने लिखा दो सौ, डिवाइड देंगे छः सौ एक में तो कितनी बार जाएगा, ए, नहीं अगर नहीं आ रहा है कोई दिक्कत नहीं, पीछे से दो अंक छुपा लो। ठीक है, हमें जहाँ तक पहाड़ा आता है, ये जो आगे आपको 200 दिया है इसका पहाड़ा आपको कहाँ तक आता है, 20 का आता होगा या फिर दो का आता होगा। चलो बहुत बच्चों को 20 का भी नहीं आता है, कोई दिक्कत नहीं है। पीछे से दो अंक छुपाए, क्या बन गया? दो बन गया। अब जिसमें डिवाइड देने जा रहे हो उसमें भी क्या अंक पीछे से उतने ही अंक छुपा लो। तो 601 में पीछे से दो अंक छुपाए, क्या बचा? छः। अब दो का पहाड़ा पढ़ेंगे कहाँ तक? छः तक कि हम छः में डिवाइड दे रहे हैं। दो तीन छः, यानी कि तीन बार पूरा पूरा जाएगा, इसीलिए हम क्या करते हैं, पूरे तीन का दे देंगे। मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसका इसमें तीन का ज़ीरो में ज़ीरो, तीन का फिर ज़ीरो में ज़ीरो और तीन दूनी छः, इस तरीके से करते हैं ये। ठीक है, वैसे तो आप लोगों ने ये सीखे होंगे, फिर भी अगर किसी को नहीं आते हैं तो बता देना, मैं आपको डिटेल में सिखा दूँगी, कभी इस टॉपिक पे भी चर्चा कर लेंगे। माइनस करेंगे कितना बचेगा? एक। तो अब जब इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना होता है तो वहाँ पर क्या करते हैं, जो भी क्वोशिएंट आता है उसको लिखते हैं इस तरीके से, जो शेषफल बचता है वो आपका एक बटे दो सौ, इस तरीके से आपकी फ्रैक्शन बनती है, तीन सही एक बटे दो सौ। ठीक है, नेक्स्ट आपका जो थर्ड क्वेश्चन है इसको सॉल्व करिएगा। चार दशमलव एक दो को हमें भिन्न में बदलना है, तो यहाँ पर लिख लो चार दशमलव एक दो बटे, जैसे ही दशमलव बटेगा क्या आ जाएगा नीचे? सौ। डिवाइड कर सकते हैं, दो से कट रहा है, दो दूनी चार, एक में जाएगा नहीं, दो छिंग बारह बटे पचास, दो पंजे दस और ज़ीरो। देख पा रहे हैं कि ये संख्या फिर भी कट सकती है दो से, तो काट दीजिए, दो एकम दो, ज़ीरो, दो तीन छः, और ये कटेगी दो दूनी चार और एक बचेगा यहाँ पर आपका दस बन जाएंगे, दो पंजे दस, यानी कि ऊपर कितना बचा एक सौ तीन और नीचे कितना बचा पच्चीस। ये भी आपकी क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। पच्चीस से डिवाइड दीजिए, पच्चीस चौके सौ, चार सही तीन बटे पाँच। ठीक है, उम्मीद कर रहे हैं कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी, बहुत ही आसान भाषा में समझा रही हूँ मैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नौ दशमलव एक तीन, ठीक है, इसको इम्प्रो इसको इसकी भिन्न कैसे बनाएंगे तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैं सॉल्व कर रही हूँ ऊपर, ठीक है, नौ दशमलव एक तीन बटे बटे जैसे ही दशमलव हटाएंगे, बटे भी तभी लगेगा जब दशमलव हटाया, नीचे क्या बन गया सौ। अब देखिए नौ सौ तेरह और सौ, क्या इनमें कोई कॉमन फैक्टर मिलने वाला है? पाँच या दो से डिवाइड हो सकती है, क्योंकि नीचे क्या है हमेशा दस का गुणज बन रहा है, दस के गुणज डिवाइड किससे होने वाले हैं, तो दस से होंगे या फिर किससे होंगे, पाँच और दो से होने वाले हैं। तो ऊपर की जो संख्या है वो पाँच या दो में से किसी एक से डिवाइड होनी चाहिए, पर ऊपर की संख्या क्या है नौ सौ तेरह, ना ये पाँच से विभाजित होने वाली है ना ही दो से विभाजित होने वाली है, तो सीधे सीधे आपका आंसर क्या हो जाएगा, यही भिन्न आपकी बन जाएगी। पर हम क्या करें, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन यानी कि मिश्र भिन्न में कन्वर्ट कर लें, क्योंकि ये क्या है आपकी अनुचित या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। फ्रैक्शन मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि इम्प्रॉपर क्या है मिक्स्ड क्या है, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। जैसे ही हम इसको मिक्स्ड में बनाएंगे तो क्या बनेगा, सौ का जाएगा नौ में डिवाइड, नौ सौ में तो सॉरी नौ सौ तेरह में, तो यहाँ पर सौ निम्न नौ बन जाएगा, फिर बचेंगे आपके तेरह, तो नौ सही तेरह बटे सौ।
ठीक है? चलिए एक आध क्वेश्चन और कर लेते हैं ऐसे ही फ्रैक्शन से कि एक आध दशमलव संख्या को और चेंज कर लेते हैं। जैसे एक मैं आपको देती हूँ पैंतालीस दशमलव छः, इसको भिन्न में बदलना है तो क्या करेंगे, दशमलव हटाया, नीचे क्या किया, दस हो जाएगा, एक अंक बाद दशमलव हटेगा तो फिर नीचे दस हो जाएगा, दो से डिवाइड करेंगे, दो दूनी चार, पाँच में जाएगा नहीं तो दो, पाँच में दो बार जाएगा, दो दूनी चार, फिर एक बचेगा शेषफल, सोलह बन जाएँगे, दो अट्ठे सोलह, दो सौ अट्ठाईस हो गए, और नीचे दो पंचे दस, यानी कि कितना आया, दो सौ अट्ठाईस बटे पाँच। अब इसको आप मिक्स्ड फ्रैक्शन में बदल सकते हैं, पाँच चौके बीस, दो बचेगा, अट्ठाईस बन जाएँगे, पचम पच्चीस, अट्ठाईस में से पच्चीस के कितने बचे, तीन, ठीक है, पैंतालीस सही तीन बटे आठ आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। चलिए मैंने टोटल आपको पाँच फ्रैक्शन करवा दिए हैं। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित भिन्न को दशमलव संख्या में बदलना है, तो पहली भिन्न है आपके सामने चौबीस बटे सात। दशमलव संख्या में बदलना बहुत आसान है, केवल करना क्या होता है, डिवाइड देना होता है। सात का डिवाइड दीजिए तो सात तिया इक्कीस, कितना बचेगा, चौबीस में से इक्कीस जाएगा, तीन बचेगा। और फिर क्या करेंगे हम, पॉइंट लगा लेंगे। देखो मैं इसको आपको करना बता देती हूँ किस तरीके से करना है, आप इस तरीके से भी डिवाइड दे सकते हैं, ठीक है, जिसे जैसा आता हो। पहले मैं आपको इस तरीके से बता देती हूँ जिससे क्या आपको दिक्कत ना हो समझने में। सात तिया इक्कीस, तीन बार दिया तो यहाँ कितना बचेगा, इक्कीस, माइनस करेंगे कितना बचेगा, तीन। डिवाइड तो अब जाने वाला नहीं है तो क्या लगाएँगे, पॉइंट। पॉइंट लगा, ये देखो शेषफल निकल के आया है यहाँ पर तीन, डिवाइड अब नहीं जा रहा है, पॉइंट लगाया, दशमलव लगते ही नीचे क्या बढ़ जाएगा, एक ज़ीरो, फिर कितनी बार डिवाइड चला जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, जैसे ही तीस में से अट्ठाईस के कितने बचे, दो। हमें बस दशमलव तक, दशमलव के बाद दो अंक तक मांग निकालना होगा, बस ज़्यादा नहीं, तीन चार पाँच नहीं ज़्यादा बढ़ने, बहुत ज़्यादा अगर आप चाहें तो तीन अंक तक निकाल लीजिए, इतने में ही, इतना ही पर्याप्त है आपके लिए, ठीक है। तो एक बार और डिवाइड दे देते हैं, जब दशमलव लगा लेते हैं इसके बाद जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप आराम से जीरो बढ़ा बढ़ाते चलिए, ठीक है। नीचे जीरो बढ़ जाएगा, फिर कितनी बार जा सकता है, सात दूनी चौदह, तो कितना आपका आ जाएगा, यहाँ पर जो भी बचेगा वो बचा रहने तो कोई मतलब नहीं, तीन दशमलव चार दो, कितना निकल के आया मान आपका, तीन दशमलव चार दो। और कुछ लोग अपने सिंपल भी दे लेते हैं तो वो लोग ऐसे दे लें, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। नेक्स्ट है सौ बटे नौ, सौ बटे नौ का देंगे तो नौ से देख दीजिए, नौ एकम नौ, फिर एक बचेगा दस बन जाएँगे, फिर जाएगा नौ एकम नौ, फिर एक बचेगा दस बन जाएँगे, सॉरी फिर से देती हूँ मैं, रुकिए, नौ से देंगे तो नौ एकम नौ, इधर साइड में लिख देती हूँ, गड़बड़ हो जाता है, नौ एकम नौ, एक बचेगा दस बन गया, फिर दे दिया हमने एक बार, नौ एकम नौ, एक बचा है, अब उतारा लेने के लिए तो कुछ है ही नहीं, दशमलव लगाना पड़ेगा, दशमलव लगाते नीचे ज़ीरो बढ़ाते रहो, बस एक एक बार ही डिवाइड जा रहा है। ठीक है, कुछ ऐसी संख्याएँ होती ही ना जिनमें क्या है, रुकता ही नहीं है, एक एक बार हमेशा जाएगा। इस तरीके से भी मैं करा देती हूँ, कुछ लोगों को समस्या ना हो किसी को भी, क्योंकि समझाना मुझे सभी को है। चलिए इससे भी समझ लीजिए, नौ का देंगे यहाँ पर तो नौ एकम नौ, कितना बचेगा, एक बचेगा, एक का हमने ज़ीरो का उतारा लिया, दस बन गए, फिर जाएगा नौ एकम नौ, अब क्या है, एक बचा है, उतारा लेने के लिए कुछ है ही नहीं हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, दशमलव लगाया, नीचे ज़ीरो बढ़ जाएगा, दस बन गया वापस से, फिर से नौ एकम नौ, ठीक है, फिर से एक बचेगा, फिर से आप दे लीजिए ज़ीरो बढ़ा के नौ एकम नौ, ठीक है, तो इस तरीके से आपका बन जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने तैंतीस बटे दो, इसमें देना है किसका, दो का, तो दे दो, दो एकम दो, नीचे कितना बचेगा, तीन में से दो गया एक, तेरह बन गए, दो चिंग बारह, फिर से एक बचेगा, दशमलव लगाया, दस बन गया, और कितनी बार जाएगा, पाँच बार, यानी कि सोलह दशमलव पाँच आपका आंसर निकल के आने वाला है। उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलने वाला है, स्थानीय मान मिलेगा, और या फिर आपको ये मिल सकता है कि इसको दशमलव भिन्न में बदलो, या फिर दशमलव सॉरी दशमलव संख्या को भिन्न में बदलो, या फिर भिन्न को दशमलव संख्या में बदलो, ठीक है। एक क्वेश्चन आना ही आना है, तो अच्छे से तैयार कर लो इसको। नेक्स्ट एक क्वेश्चन और कर लेते हैं अच्छे से, ताकि समझ में आ जाए, दिक्कत ना हो। फिफ्टी नाइन अपॉन फोर, ठीक है, दशमलव संख्या में बदलिए तो कितनी बार जाएगा, पहले तो एक बार चार एकम चार, हम्म, चार एकम चार, एक बार जाएगा, एक बचेगा, उन्नीस बन जाएगा आपका, चार चौके सोलह, नौ में से आपके छः जाएंगे, तीन बचेगा, उतारा लेने के लिए कुछ है नहीं, दशमलव लगाया, तीस बना लिया, चार सत्ते अट्ठाईस, तीस में से अट्ठाईस गए, दो बचे हैं आपके, और फिर आपका ज़ीरो बढ़ जाएगा, चार पंजे बीस, ठीक है। बहुत फास्ट लग रहा है तो मैं आपको दोनों तरीके से बता देती हूँ कि किसी को भी नुकसान ना हो। चार एकम चार, एक बचेगा यहाँ पर, सॉरी हाँ एक बचेगा, नौ का उतारा लिया, कितने बन गए, उन्नीस। अब हम क्या करेंगे, कितनी बार दे सकते हैं, चार बार, चार चौके सोलह, कितना बचा आपके पास, तीन बचा है। अब उतारा लेने के लिए कुछ बचा ही नहीं है, तो हम क्या लगाते हैं यहाँ पर, दशमलव लगाया, दशमलव लगाते ही नीचे ज़ीरो बढ़ जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, कितने बचेंगे, दो बचेंगे, ठीक है, दो बचा, फिर ज़ीरो लगते ही चार पंजे बीस, और ये बीस से माइनस हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से सॉल्व करते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और मेरे माइंड में आ रहा है, ठीक है, क्या है क्वेश्चन, दो सौ पैंतालीस बटे बारह, इसको सॉल्व करिएगा, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं और आंसर आपका क्या सही निकल के आ रहा है या नहीं निकल के आ रहा है, ठीक है। वीडियो पॉज करिए यहाँ पर और अपना पहले सॉल्व करिए, उसके बाद मेरे से चेक करिएगा। चलिए तो कितनी बार जाएगा, बारह दूनी चौबीस, पाँच का हमने उतारा लिया, डिवाइड जाना नहीं है तो हम क्या लगाएँगे? ज़ीरो। अब क्या कर सकते हैं? अब भी डिवाइड जा सकता है क्या? नहीं जाएगा क्योंकि उतारा लेने के लिए कुछ है ही नहीं। भाग टूटे की बिंदी ज़ीरो आ गया, फिर लगाएँगे दशमलव पचास बना लेंगे, फिर बारह चौक अड़तालीस बन जाएगा, दो बचेगा वहाँ से बीस बन जाएगा, बारह कम बारह, तो बीस दशमलव इकतालीस इसका आंसर निकल के आएगा। मैं आपको ऐसे भी सॉल्व करके दिखा देती हूँ। ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में मिलने वाले हैं आपको, ठीक है। दो सौ पैंतालीस, चलिए बारह दूनी चौबीस, ख़त्म कहानी। पाँच ले लिया, डिवाइड जा नहीं रहा पाँच में, भाग टूटे की बिंदी लगाएँगे, अभी भी डिवाइड नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ उतारा लेने के लिए कुछ बचे ही नहीं है। अब क्या करेंगे, दशमलव लगाया, दशमलव लगाते ही पचास बन जाएगा, बारह चौक अड़तालीस, दो बचा, दशमलव से फिर बीस बन गया बन गया, मतलब दशमलव लगाने के बाद फिर एक बार दशमलव लग गया, अब आपको जहाँ ज़रूरत पड़े आप ज़ीरो बढ़ा सकते हो, ठीक है। फिर क्या कितनी बचेगा, बारह एकम बारह, तो यहाँ कितना बचने वाला है आपका, आठ बचेगा, पर उससे में कोई मतलब ही नहीं है, हमें तो ये चाहिए मान बीस दशमलव इकतालीस, ठीक है। अगर हाँ, कुछ बच्चों का ये निकल के आया होगा दो दशमलव इकतालीस, तो भाई दो दशमलव इकतालीस में ज़रा गुणा, सॉरी दो दशमलव चार एक मैंने ही आपको सिखाया और मैं ही गलत कर रही हूँ यहाँ पर। दो दशमलव चार एक पढ़ेंगे, इसमें ज़रा बारह का मल्टीप्लाई करना, क्या आपको जो मैंने संख्या दी थी दो सौ पैंतालीस वही निकल के आ रही है, करिएगा ज़रा। बारह एकम बारह, कैरी वन, बारह चौक अड़तालीस और एक उनचास हो जाएगा आपका, नौ नीचे आ गया, कैरी हो गई आपकी चार, बारह दूनी चौबीस और चार कितने हो गए अट्ठाईस, दो अंक बाद दशमलव लगाना था और दो अंक बाद दशमलव लगाया पीछे से, तो कितना बना अट्ठाईस दशमलव नौ। संख्या आपको दी थी मैंने दो सौ पैंतालीस, आंसर तो बिल्कुल ही अलग हो गया है ना। और जैसे ही आप यहाँ पर क्या करोगे, बीस दशमलव इकतालीस से रीचेक करिएगा अपना आंसर जरा, दो सौ पैंतालीस आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो बारह से देना, बारह एकम बारह, कैरी हो जाएगी एक, बारह चौक अड़तालीस और एक उनचास, इधर चार आएगा, बारह का जीरो में जाएगा जीरो ही रहेगा, कैरी चार यहाँ पर आ जाएगी जुड़ के, बारह दूनी चौबीस, तो आपका कितना बना दो सौ चवालीस दशमलव नौ, अप्रॉक्स तो आ ही गया ना, ठीक है, पॉइंट वन ही तो कम है, वो आगे तक आप देते जाएँगे तो मैच हो जाएगा, दशमलव में यही तो होता है ना। तो अप्रॉक्स हम पहुँच गए दो सौ पैंतालीस पर। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन करने हैं वहाँ पर। चलिए मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे देती हूँ जिससे जिनके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताओगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है आज का आठ सौ तिरसठ बटे नौ, दशमलव संख्या में इसको बदलिएगा। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने चार सौ सत्ताईस बटे पाँच को दशमलव संख्या में बदलना है। इन दोनों के आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएँगे, ठीक है, पाँच से देना है। और तीसरा क्वेश्चन आपका रहेगा जो आपको दशमलव संख्या को भिन्न में बदलना होगा। तो पहला है ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है, और नेक्स्ट आपका फोर्थ क्वेश्चन है फाइव पॉइंट सेवन एट, ठीक है, इन चार क्वेश्चन के आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जब तक मैथ्स की प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक मैथ्स अच्छी होने वाली नहीं है, ना आपको समझ में आएगा। और एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आप अपना पीछा कभी भी नहीं छुड़ा सकते हो। ठीक है, ये मत समझिए कि अरे नहीं पढ़ेंगे हो जाएगा, डीएलएड है जैसे तैसे कर लेंगे हो जाएगी, अरे इसके बाद छूट जाएगी। नहीं भाई, आपकी फिर आ जाएगी मैथ्स। टेट में तीस नंबर की आनी है, सी टेट में तीस नंबर की मिलनी है, सुपर टेट में वापस से फिर मिलेगी। और तैयारी आप टीचर बनने के लिए कर रहे हैं, ऐसा तो है नहीं कि पढ़ाई करके छोड़ देनी है। ठीक है, तो इसलिए कोशिश करिए कि मैथ्स में जैसे हो पाए धीरे धीरे सुधार लाने का प्रयास करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, मैं आपकी रेगुलर मैथ्स की क्लास लेने की कोशिश करूँगी। ठीक है, चलिए तो ख्याल रखिए अपना। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.